हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सीईटी की कट ऑफ के बारे में। सीईटी की कट ऑफ हम कैटेगरी वाइज देखेंगे। आपने देखा था कि जैसे ही सीईटी का रिजल्ट आया था उसके बाद एक स्लैब जारी की गई थी और उस स्लैब में आपको बताया गया था कि 70 से तिरासी के बीच में इतने कैंडिडेट हैं, 60 से उनहत्तर के बीच में इतने कैंडिडेट हैं, इस कैटेगरी के टोटल इतने कैंडिडेट हैं, पूरा डिटेल बताया गया था। और वो क्यों बताया गया था उसका पूरा डिस्कशन मैं बताऊंगा कि उसकी एक्चुअली में सच्चाई क्या थी। अगर आप ये डाटा देख लिया तो आप अपनी प्रिपरेशन को और भी फास्ट करोगे। क्यों करोगे? क्योंकि वो उस स्लैब से लिया गया एक्चुअल डाटा है। वो उन्होंने क्यों जारी की थी? वो इसलिए जारी की थी ताकि जब आप ये, आप तो इस उलझन में उलझे हुए हो कि चार गुना कैंडिडेट बुलाए जाएंगे, बट वो चार गुना कैंडिडेट कौन होंगे वो मैं बताऊंगा पूरा का पूरा। देखो अब मैं आपको लेकर चलता हूँ स्लैब की तरफ। देखो टोटल कैंडिडेट कितने बुलाएंगे, तीन लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ बासठ कैंडिडेटों ने सीईटी क्वालिफाई किया है, सबको पता है उस स्लैब के अकॉर्डिंग। अब उस स्लैब के अकॉर्डिंग जर्नल कैटेगरी पहली थी, जर्नल कैटेगरी जिसमें सत्तर से तिरासी पॉइंट छप्पन के बीच में टोटल कैंडिडेट कितने हैं, दो हज़ार दो सौ तीन कैंडिडेट हैं। और साठ से उनहत्तर पॉइंट चौहत्तर के बीच में कितने कैंडिडेट हैं, सोलह हज़ार एक सौ चौरानवे कैंडिडेट हैं। और टोटल अगर हम साठ से लेकर तिरासी पॉइंट छप्पन के बीच में जितने कैंडिडेट हैं ना, टोटल इनको जोड़ दो तो इनका जोड़ आता है अट्ठारह हज़ार तीन सौ सतानवे, यानी जनरल कैटेगरी के अट्ठारह हज़ार तीन सौ सतानवे कैंडिडेट जो है साठ से ऊपर है इनका स्कोर। अब टोटल जो क्वालिफाई कैंडिडेट है वो है जनरल के बहत्तर हज़ार तीन सौ नवासी। अब इसको है ना अट्ठारह हज़ार तीन सौ सतानवे कैंडिडेट को क्या कर दो, इसमें से माइनस कर दो, बहत्तर हज़ार तीन सौ नवासी टोटल कैंडिडेट हैं जिनके नंबर है ना अड़तीस से लेकर तिरासी पॉइंट छप्पन के बीच में, वो बहत्तर हज़ार तीन सौ नवासी कैंडिडेट हैं जिन्होंने सीईटी को पास किया है। अब इसमें से घटा दिया, ये जो तिरपन हज़ार नौ सौ बानवे कैंडिडेट है ना, ये कैंडिडेट इस साठ मार्क्स से नीचे हैं। समझ गए इस बात का मतलब क्या है? साठ से लेकर तिरासी पॉइंट छप्पन के बीच में टोटल कैंडिडेट कितने हो गए, अट्ठारह हज़ार तीन सौ सतानवे, और अट्ठारह हज़ार तीन सौ सतानवे को टोटल क्वालिफाई कैंडिडेट में से माइनस कर दिया तो कितने, तिरपन हज़ार नौ सौ बानवे कैंडिडेट ऐसे हैं जर्नल के जिनके नंबर साठ से नीचे हैं। अब आता है दूसरी कैटेगरी। दूसरी कैटेगरी देखो, जर मतलब ई जर्नल के बाद आएगी ईडब्ल्यूएस। ईडब्ल्यूएस में देखो 70 से तिरासी पॉइंट छप्पन के बीच में कितने कैंडिडेट हैं? 1208 कैंडिडेट, यानी 1208 कैंडिडेट हैं। 60 से उनहत्तर पॉइंट चौहत्तर के बीच में कितने कैंडिडेट हैं? सात हजार सात सौ अड़सठ कैंडिडेट हैं। अब इन कैंडिडेट को हम जोड़ दें तो टोटल कितने कैंडिडेट हो गए? आठ हजार नौ सौ छिहत्तर, यानी 60 से लेकर तिरासी पॉइंट छप्पन के बीच में कितने कैंडिडेट हैं ईडब्ल्यूएस के? आठ हजार नौ सौ छिहत्तर। और टोटल ईडब्ल्यूएस के क्वालिफाई कैंडिडेट कितने हैं? उनचास हजार नौ सौ सड़सठ है। अगर इसको इसमें से माइनस कर दें तो चालीस हजार नौ सौ इक्यानवे कैंडिडेट ऐसे हैं ईडब्ल्यूएस में जिनके नंबर 60 से नीचे हैं। अब दूसरी कैटेगरी देखते हैं एससी। एससी में 70 से लेकर इक्यासी पॉइंट उनतालीस के बीच में कितने हैं? बस एक सौ तिरासी कैंडिडेट हैं, 183। और 60 से उनहत्तर पॉइंट चौहत्तर के बीच में कितने कैंडिडेट हैं? अड़तीस सौ सत्रह कैंडिडेट हैं। अब इनको जोड़ दें, 4000 कैंडिडेट ऐसे हैं, 4000 जो 60 से लेकर इक्यासी पॉइंट उनतालीस के बीच में लाई करते हैं, सिर्फ 4000 कैंडिडेट हैं। और टोटल क्वालिफाई कैंडिडेट यहाँ सबसे ज्यादा है, ध्यान से देखो कितने टोटल क्वालिफाई कैंडिडेट एससी के? चौरासी हजार छह सौ बयासी कैंडिडेट हैं। इसमें से 4000 को माइनस कर दो, अस्सी हजार छह सौ बयासी कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके नंबर 60 से नीचे हैं। अब आगे देखो बीसीए का, 70 से तिरासी पॉइंट छप्पन के बीच में कितने कैंडिडेट हैं? ओनली 626 कैंडिडेट हैं। और 60 से लेकर उनहत्तर पॉइंट चौहत्तर के बीच में कितने कैंडिडेट हैं? छियासठ सौ पंद्रह, यानी छह हजार छह सौ पंद्रह। टोटल जोड़ दो कितने हो गए? सात हजार दो सौ इकतालीस, यानी 60 से लेकर तिरासी पॉइंट छप्पन के बीच में कितने कैंडिडेट हैं? सात हजार दो सौ इकतालीस। और टोटल क्वालिफाई कैंडिडेट यहां भी ज्यादा हैं, कितने हैं? अस्सी हजार चार सौ चौदह कैंडिडेट ऐसे हैं जो सीईटी क्वालिफाई हैं। अब ये 60 से तिरासी पॉइंट छप्पन के बीच वाले जो है इसमें से घटा दो, सात हजार दो सौ इकतालीस इसमें से घटाएंगे कितने आ गए? तिहत्तर हजार एक सौ तिहत्तर कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके नंबर 60 से नीचे हैं। अब बात आती है बीसीबी की। बीसीबी की क्या है? देखो 70 से बयासी पॉइंट बयालीस के बीच में कितने कैंडिडेट हैं? ओनली सात सौ अड़सठ कैंडिडेट हैं। 60 से लेकर उनहत्तर पॉइंट चौहत्तर के बीच में कितने कैंडिडेट हैं? छह हजार आठ सौ उनतालीस कैंडिडेट हैं। अब इसको क्या करो, जोड़ दो, सात हजार छह सौ सात कैंडिडेट ऐसे हो गए जिनके नंबर 60 से लेकर बयासी पॉइंट बयालीस के बीच में हैं, वो सात हजार छह सौ सात कैंडिडेट हैं। और बीसीबी के टोटल क्वालिफाई कैंडिडेट कितने हैं? पैंसठ हजार सतावन कैंडिडेट हैं। कितने हैं? पैंसठ हजार सतावन कैंडिडेट हैं। अब इस छिहत्तर, सॉरी, सात हजार छह सौ सात को इसमें से घटा दो, कितने आएंगे? सत्तावन हजार चार सौ पचास कैंडिडेट इस बीसीबी के कितने हैं? ये सत्तावन हजार चार सौ पचास कैंडिडेट क्या हो जाएंगे? साठ से इसके नंबर नीचे हैं। अब एक कैटेगरी और बच गई है, वो है जर्नल अदर स्टेट। अब इसमें क्या है देखो, इसमें साठ से लेकर तिरासी पॉइंट छप्पन के बीच में सिर्फ बयासी कैंडिडेट हैं, बयासी कैंडिडेट हैं। और साठ से उनहत्तर पॉइंट चौहत्तर के बीच में कितने कैंडिडेट हैं? एक हजार एक सौ अट्ठाईस कैंडिडेट हैं। इनको जोड़ दो, साठ से लेकर तिरासी पॉइंट छप्पन के बीच में टोटल कैंडिडेट कितने आ जाएंगे? एक हजार दो सौ दस। और टोटल क्वालिफाई कैंडिडेट कितने हैं जर्नल अदर स्टेट के? वो है पांच हजार तिरपन। अब इसको बारह सौ दस को इसमें से माइनस कर दो, ये अड़तीस सौ तिरतालीस कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके नंबर साठ से नीचे हैं। तो ये एक पूरा है। अब मैं टोटल करेंगे इन सबका टोटल किसका, जिनके नंबर साठ से ऊपर है। देखो हमने देखा जनरल के कितने हैं साठ से ऊपर, साठ से लेकर तिरासी पॉइंट छप्पन के बीच में कितने कैंडिडेट हैं? अट्ठारह हजार तीन सौ सतानवे। हमने यहाँ लिख दिया जनरल का अट्ठारह हजार तीन सौ सतानवे कैंडिडेट जिनके नंबर साठ से ऊपर हैं। अब ईडब्ल्यूएस की बात करें, ईडब्ल्यूएस के साठ से लेकर तिरासी पॉइंट छप्पन के बीच में कितने कैंडिडेट हैं? आठ हजार नौ सौ छिहत्तर। और हमने यहाँ लिख दिया है ईडब्ल्यूएस के आठ हजार नौ सौ छिहत्तर कैंडिडेट ऐसे हैं जिसके साठ से ऊपर नंबर है। अब बात आती है एससी कैटेगरी की। एससी कैटेगरी के साठ से लेकर इक्यासी पॉइंट उनतालीस के बीच में कितने हैं? चार हजार हैं। और हमने यहाँ लिख दिया एससी के कितने हैं? चार हजार हैं। उसके बाद में बीसीए की बात करें, साठ से लेकर तिरासी पॉइंट छप्पन के बीच में कितने कैंडिडेट हैं? सात हजार दो सौ इकतालीस कैंडिडेट हैं। और यहाँ हमने लिख दिया बीसीए के कितने हैं? सात हजार दो सौ इकतालीस कैंडिडेट हैं। उसके बाद में बीसीबी की बात करें, साठ से लेकर बयासी पॉइंट बयालीस के बीच में कितने कैंडिडेट हैं? सात हजार छह सौ सात कैंडिडेट हैं। यहाँ हमने लिख दिया सात हजार छह सौ सात कैंडिडेट बीसीबी के जिनके नंबर साठ से ऊपर हैं। अब आती है जनरल अदर स्टेट की। टोटल साठ से ऊपर कितने बच्चे हैं यहाँ? एक हजार दो सौ दस हैं। यहाँ लिख दिया है जनरल अदर स्टेट एक हजार दो सौ दस बच्चे ऐसे हैं जिसके साठ प्लस मार्क्स हैं। अब ये साठ प्लस मार्क्स टोटल कैंडिडेट गिनेंगे। देखो अट्ठारह हजार तीन सौ सतानवे जनरल के हैं, ईडब्ल्यूएस के आठ हजार नौ सौ छिहत्तर हैं, एससी के चार हजार हैं, बीसीए के सात हजार दो सौ इकतालीस है, बीसीबी के सात हजार छह सौ सात है, जनरल अदर स्टेट के एक हजार दो सौ दस हैं। ये ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके मार्क्स साठ से ऊपर हैं। अब देखो टोटल, टोटल देखकर आप चौंक जाओगे कितने हैं, ओनली सैंतालीस हजार चार सौ इकतीस कैंडिडेट ही ऐसे हैं जिनके नंबर साठ से ऊपर हैं।
जिनके नंबर क्या है, साठ से ऊपर हैं। सिर्फ सैंतालीस हजार चार सौ इकतीस कैंडिडेट कितने हैं जिनके नंबर साठ से ऊपर हैं। और टोटल क्वालिफाई कैंडिडेट कितने हैं, तीन लाख सत्तावन हजार पाँच सौ बासठ है। अब इसमें से जितने भी मतलब साठ प्लस वाले कितने कैंडिडेट हैं, ओनली सैंतालीस हजार चार सौ इकतीस हैं। और टोटल पोस्ट कितने हैं, इकतीस हजार प्लस पोस्ट हैं। अब यहाँ देखो तीन लाख सत्तावन हजार पाँच सौ बासठ कैंडिडेट में से सैंतालीस हजार चार सौ इकतीस कैंडिडेट यानी जिनके साठ से ऊपर नंबर वो घटा दो तो कितने आएंगे, तीन लाख दस हजार एक सौ इकतीस कैंडिडेट आएंगे। और ये तीन लाख दस हजार एक सौ इकतीस कैंडिडेट है ना, इनके नंबर है ना साठ से नीचे हैं, साठ से कम है। तो आप खुद अब समझदार हो, ये पूरा उस स्लैब का ये मतलब था कि एक्चुअली में वो चार गुना सरकार क्यों बुलाना चाहती है सीईटी के लिए, क्योंकि साठ प्लस वाले तो सैंतालीस हज़ार चार सौ इकतीस कैंडिडेट ही हैं, ओनली सैंतालीस हज़ार चार सौ इकतीस कैंडिडेट जो हैं साठ से ऊपर नंबर हैं, जिनके नंबर साठ से तिरासी पॉइंट छप्पन के बीच में हैं, वो कैंडिडेट सिर्फ सैंतालीस हज़ार चार सौ इकतीस हैं और टोटल तीन लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ बासठ कैंडिडेट हैं। और यहाँ तीन लाख दस हज़ार एक सौ इकतीस कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके साठ से कम नंबर हैं। तो आप खुद समझदार हो कि कट ऑफ क्या रहेगी। अब ये कैटेगरी वाइज मैंने एक एक डिटेल आपको बिल्कुल डिस्कशन में कर दी है। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो, अगर किसी को ये लगे ना कि ये सब एक्चुअल डाटा नहीं है, तो मेरे टेलीग्राम चैनल पे चले जाना। मैं अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पर वो स्लैब मैं डाल दूंगा, आप वहां जाकर उसको चेक कर सकते हो और अपना एक पेन पेपर लेकर इस डाटा को मैच कर सकते हो, कहीं भी कोई भी मिस्टेक नहीं होगी। और ये सैंतालीस हज़ार चार सौ इकतीस कैंडिडेट ही हैं जिसके साठ से ऊपर नंबर हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि ऐसी लेटेस्ट अपडेट हम आपके लिए लेकर आते रहें। अब आप समझ गए होंगे कि हमारी कट ऑफ क्या रहेगी। साठ नंबर वालों का भी नाम आ सकता है हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ, क्योंकि कैंडिडेट ही पूरे नहीं होते हैं, चार गुना इनके पास तो सैंतालीस हज़ार चार सौ इकतीस कैंडिडेट हैं जिनके साठ से ऊपर मार्क्स हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, बने रहिए ऐसी लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पर। Thank you, thank you very much.